Hey everyone, I am Neha. Welcome to our YouTube channel Exam Topper. So student, आज का हमारा टॉपिक है नदियों के बदले हुए नाम, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके एग्जाम के लिए for group D, NTPC, SSC, CHSL, MTS, bank and other competitive exam. So video देखते रहिए लास्ट तक। टॉप टेन क्वेश्चन मैं इस वीडियो में लेकर आई हूँ, डिटेल और इम्पोर्टेंट फैक्ट के साथ आपको कराऊंगी ताकि सभी क्वेश्चन आपको क्लियर हो जाएं। PDF के लिए टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कीजिए, जिसके लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी, Exam Topper. और वीडियो यदि अच्छी लगती है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो चलिए देखेंगे फर्स्ट क्वेश्चन, घग्गर नदी को वैदिक काल में किस नाम से जाना जाता था? तो घग्गर नदी को वैदिक काल में दृशदती के नाम से जाना जाता था। सी ऑप्शन यहाँ पर हो जाएगा राइट आंसर, याद रख लेना है आप सभी को, ऑप्शन नंबर सी। ओके, तो देखिए यहाँ पर बात की गई है घग्गर नदी यानी कि दृशदती नदी। तो इसके बारे में मैं आपको बता दूं, इसको घग्गर के साथ साथ हाकरा नदी भी कहा जाता है। और ये जो नदी है यानी कि जो घग्गर नदी है, ये भारत और पाकिस्तान में वर्षा ऋतु में चलने वाली एक मौसमी नदी है, यानी वर्षा ऋतु में ये मौसम के हिसाब से चलती है, याद रखिएगा। और ये जो नदी है ये हरियाणा के ओटू वियर बांध से पहले जो है इसको घग्गर नदी के नाम से जाना जाता है और उससे आगे इसको हाकरा नदी के नाम से जाना जाता है, सॉरी हकरा नदी के नाम से जाना जाता है। और देखिए ऐसा भी कहा जाता है कि ये जो घग्गर नदी है ये जो है सरस्वती का जो है बचा हुआ हिस्सा है, याद रख लीजिएगा। और इसका उद्गम जो है वो हिमाचल व हरियाणा की जो सीमाओं पर शिवालिक पर्वत है वहाँ से माना जाता है। ऑप्शन नंबर सी याद रख लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंध नदी को वैदिक काल में किस नाम से जाना जाता था? तो राइट आंसर देखिए यहाँ पर हो जाएगा सिंध। सिंधु नदी पे अब इसको कहा जाता है, लेकिन इसको वैदिक काल में सिंध नदी के नाम से जाना जाता था। सिंधु नदी की यदि मैं बात करूं तो ये एशिया की सबसे लंबी नदियों में से एक है। ये जो है भारत और भारत में भी कहा तो जम्मू कश्मीर, पाकिस्तान और चीन में पश्चिमी तिब्बत के माध्यम से होकर ये बहती है। इसका उद्गम की यदि मैं बात करूं तो तिब्बत के मानसरोवर के निकट एक सिन का बाब नामक जलधारा से इसका उद्गम है और ये फिर जाकर अरब सागर में मिल जाती है। पाकिस्तान की सबसे लंबी नदी इसको कहा जाता है और पाकिस्तान की राष्ट्रीय नदी भी इसको कहा जाता है। यदि कुल लंबाई की मैं बात करूं तो इसकी जो कुल लंबाई है वो है 3610 किलोमीटर, याद रख लीजिएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, सतलज नदी को वैदिक काल में किस नाम से जाना जाता था?
तो right answer option number A हो जाएगा सतरुदी। सतरुदी नदी के नाम से सतलज नदी को जाना जाता था। सतलज नदी नदी की जो कुल लंबाई है वो है 1500 किलोमीटर, याद रख लीजिएगा। और इसके उद्गम की यदि मैं बात करूं तो तिब्बत में मानसरोवर के निकट राक्षस ताल से जो है इसका उद्गम है, जहां इसका नाम लोगचेन खम्बाव है। याद रख लीजिएगा, जहां से इसका उद्गम है यानी सतलुज नदी का राक्षस ताल से उद्गम है, तो इसको वहां पर लोगचेन खम्बाव के नाम से जाना जाता है, याद रख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, काबुल नदी को वैदिक काल में किस नाम से जाना जाता था? तो कुंभा नदी के नाम से जाना जाता था काबुल नदी को वैदिक काल में। और आ, मैं देखिए यहाँ पर यदि बात करूँ काबुल नदी की यानी कि कुंभा नदी की, तो ये पूर्वी अफगानिस्तान की एक मुख्य नदी थी, याद रख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरस्वती नदी को वैदिक काल में किस नाम से जाना जाता था? तो सरस्वती नदी को वैदिक काल में नदी तमा के नाम से जाना जाता था। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा राइट आंसर। और देखिए ये जो सरस्वती नदी है ना, ये एक पौराणिक नदी है, इसकी चर्चा वेदों में भी की गई है। इसकी लंबाई की यदि बात की जाए तो 1600 किलोमीटर इसकी लंबाई है। नदी ता, नदी तमा नदी यानी कि सरस्वती नदी, याद रख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चिनाब नदी को वैदिक काल में किस नाम से जाना जाता था? तो इसको अस्किनी नदी के नाम से जाना जाता था चिनाब नदी को। बी ऑप्शन हो जाएगा राइट आंसर। देखिए जो चिनाब नदी है ना, ये सिंधु नदी की एक सहायक नदी है। इसकी कुल लंबाई की यदि बात की जाए तो 960 किलोमीटर इसकी कुल लंबाई है, याद रख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झेलम नदी को वैदिक काल में किस नाम से जाना जाता था? तो झेलम नदी को वैदिक काल में वितस्ता के नाम से जाना जाता था। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। जो झेलम नदी है ये उत्तर भारत में बहने वाली एक नदी है। इसके उद्गम की यदि बात की जाए तो वेरी वेरीनाग नामक नामी नगर से जो है इसका उद्गम है। वेरीनाग नामी नगर से इसका उद्गम है। और यदि इसकी लंबाई की बात की जाए तो 725 किलोमीटर इसकी कुल लंबाई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्यास नदी को वैदिक काल में किस नाम से जाना जाता था? तो राइट आंसर हो जाएगा विपासा। व्यास नदी को वैदिक काल में विपासा के नाम से जाना जाता था, ऑप्शन नंबर बी। देखिए ये जो विपासा नदी है या फिर व्यास नदी है, ये पंजाब और हिमाचल प्रदेश में बहने वाली एक प्रमुख नदी है। इसकी कुल लंबाई की यदि बात की जाए तो 470 किलोमीटर इसकी कुल लंबाई है। और ये जो विपासा यानी कि व्यास नदी है, इसका जो है ऋग्वेद में एक बार उल्लेख किया गया है, यानी कि एक बार इसका ऋग्वेद में भी उल्लेख मिलता है व्यास नदी का।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, रावी नदी को वैदिक काल में किस नाम से जाना जाता था? तो रावी नदी को वैदिक काल में पुरुषिणी के नाम से जाना जाता था। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। देखिए, ये जो रावी नदी है ये उत्तर भारत में बहने वाली एक नदी है जो कि लाहौर नदी के नाम से भी जानी जाती है। इसकी कुल लंबाई की यदि बात की जाए तो 720 किलोमीटर इसकी कुल लंबाई है व्यास सॉरी रावी नदी की। Next and last question, Gandak नदी को वैदिक काल में किस नाम से जाना जाता था? तो गंडक नदी को वैदिक काल में सदानीरा के नाम से जाना जाता था। ऑप्शन नंबर हो जाएगा डी, ऑप्शन नंबर डी जो है ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और गंडक नदी की यदि मैं बात करूं तो ये नेपाल और बिहार में बहने वाली एक नदी है। ओके, नेपाल में इसे सालग्रामी और मैदानों में इसे नारायणी और सप्त गंडकी भी कहा जाता है। हिमालय से निकलती है ये नदी और त्रिशूल गंगा में जाकर मिल जाती है, याद रख लीजिएगा। तो देखिए, सभी के 10 के 10 क्वेश्चन मैंने आपको डिटेल और इम्पोर्टेंट फैक्ट के साथ कराए हैं। वीडियो यदि अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ताकि वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास पहुंच सके, करेक्ट। और PDF के लिए टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन करें, Exam Topper, और मुझे टॉपिक सजेस्ट करते रहिए, मैं लाने की पूरी कोशिश करूंगी। लाइक शेयर कमेंट, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए। मैं आपको नेक्स्ट क्लास में मिलती हूँ, तब तक के लिए take care, bye bye, thank you.